तो दुबई में जहां एक तरफ पाकिस्तान के प्रधानमंत्री दिखाई तक नहीं दे रहे हैं, तो वहीं भारत के प्रधानमंत्री हर तस्वीर का हिस्सा हैं। यहां तक कि संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन की शुरुआत भी पीएम मोदी ने की।
इन लोगों को जाते हुए कुछ शर्म आनी चाहिए ना, या इन लोगों को जाने से पहले कुछ समझना चाहिए कि हम वहाँ जा रहे हैं, हम लोग गूंगे बहरे हैं, हमारा वहाँ कोई काम नहीं है, हमारी कोई सुनवाई नहीं है, हमें कोई नहीं वहाँ सुनेगा। या अगर ये लोग बोलते भी हैं ना तो इवन के उनके लिए कोई वैल्यू नहीं है।
हमारे वज़ीर आज़म ने जितने भी इंटरव्यू दिए वो यही कहे कि लॉस एंड डैमेज फंड के हवाले से हमें पैसे दे दें, पैसे दे दें। एक तो बहुत ज़्यादा उनको ये क्रिटिसाइज़ किया गया है। दूसरा तारड़ साहब, ये हमें ये भी क्रिटिसाइज़ किया गया है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर को उन्होंने पूरी पिक्चर के एक साइड कोने में खड़ा कर दिया। नरेंद्र मोदी इस वक्त ग्लोबल लीडर के तौर पे सामने आए हैं और वो फ्रंट लाइन पे खड़े हुए थे होस्ट के साथ, और हमारा प्राइम मिनिस्टर बिल्कुल ये वो जिसे कहते हैं ना, कोई पॉइंट तो नहीं बनता, लेकिन पाकिस्तान के सोशल मीडिया पे बड़ा ट्रोल किया गया है वज़ीर आज़म पाकिस्तान को।
मोदी साहब है ना, वो फ़ायदा ले जाएंगे इसका, जो असल फ़ायदा है ना वो ले जाएंगे। हमारे प्राइम मिनिस्टर जैसे आप बता रहे हैं ना पीछे हैं, तो फ़ायदा भी इतना ही हमारा सबसे पीछे है, हमें कोई फ़ायदा नहीं है जाने का।
हेलो नमस्कार एंड जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका mister bharat में। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दुबई में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन में गए हैं। इस पूरे समिट में नरेंद्र मोदी सबसे आगे रहे। यहाँ तक कि समिट की शुरुआत भी नरेंद्र मोदी जी ने ही की। कॉप 28 में पाकिस्तान के पीएम भी गए थे, लेकिन इस पूरे समिट में पाकिस्तानी पीएम कहीं दिखाई नहीं दिए। जहां दुनिया भर के राष्ट्राध्यक्ष नरेंद्र मोदी जी से मुलाकात कर रहे थे, वहीं पाकिस्तान के पीएम को किसी ने भी भाव नहीं दिया। दुबई से कॉप 28 के दौरान आई इस फोटो में जहां नरेंद्र मोदी पहली कतार में खड़े दिख रहे हैं, वहीं इस फोटो में पाकिस्तानी पीएम बहुत ज्यादा ढूंढने के बाद भी आपको नजर नहीं आएंगे। भारत के साथ साथ बाकी देश संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन में विश्व कल्याण के लिए पहुंचे थे, वहीं पाकिस्तान हमेशा की तरह कटोरा लेकर दुबई पहुंचा था। बाकी देश जहां ये सोच रहे थे कि दुनिया से प्रदूषण को कैसे कम किया जाए, वहीं पाकिस्तान ये सोच रहा था कि हमें एड कहां से मिलेगी, हमारे कटोरे में भी कौन डालेगा। 75 ईयर से इनकी भुखमरी ही अभी तक खत्म नहीं हुई। विश्व कल्याण पाकिस्तान के लिए अलग है, पूरी दुनिया को पाकिस्तान इस्लामिक बनाना चाहता है और इसके लिए कोशिशें करना पाकिस्तान के लिए विश्व कल्याण समान ही है। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं पहले ये वीडियो और फिर बात करते हैं इस वीडियो के एंड में।
कि अभी कॉप 28 की समिट हो रही है दुबई के अंदर। सर, इस समिट के अंदर तकरीबन 150 मुल्कों के प्राइम मिनिस्टर शमूलियत कर रहे हैं। इसमें पाकिस्तान भी है, हिंदुस्तान भी, बांग्लादेश भी, बहुत सारे मुल्कों के। लेकिन ऐ-, ऐसा लग रहा है कि दुबई ने ये समिट सारा इंडिया के लिए करवाया। वहाँ पर सारी पजीराई, सारी अटेंशन जो है वो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को दी जा रही है। नरेंद्र मोदी ने खड़े होकर 1.5 घंटे की स्पीच दी है, लेकिन पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की वहाँ पर कोई बात ही नहीं, कोई स्पीच ही नहीं, कोई तस्वीरों में भी छुप छुप कर वो देख रहे हैं लेकिन बात नहीं कर रहे।
ये आपने बिल्कुल ठीक कहा है ये लोग कैसे फ्रंट फुट पर आ सकते हैं? ठीक है, इनके पास इख्तियार ही नहीं है। दूसरी बात है कि ये जो मोदी शोदी जो प्लान कर रहा है ना, ये आपको पता है हमेशा वो अपने मुफाद के लिए करता है। कभी भी दूसरे मुल्कों के या मुस्लिम ममालिक के लिए, इवन के पाकिस्तान के लिए तो वो बिल्कुल नहीं बोलता, और ना कोई ऐसा काम वो कर सकता है जो पाकिस्तान के हक़ में हो।
सर वो क्यों करेगा? वो तो आपने हमने खुद करना ना अपने हक के लिए।
तो इन लोगों को जाते हुए कुछ शर्म आनी चाहिए ना, या इन लोगों को जाने से पहले कुछ समझना चाहिए कि हम वहाँ जा रहे हैं, हम लोग गूंगे बहरे हैं, हमारा वहाँ कोई काम नहीं है, हमारी कोई सुनवाई नहीं है, हमें कोई नहीं वहाँ सुनेगा। या अगर ये लोग बोलते भी हैं ना तो इवन के उनके लिए कोई वैल्यू नहीं है ये पाकिस्तान, इसलिए कि वो इनको कुछ नहीं समझते, क्योंकि ये लोग, हम लोग जो है ना, हमारे जो हुक्मरान हैं, लोग नहीं हुक्मरान, इन लोगों ने हमारे मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है।
क्यों?
ये बिज़नेस हो गया, माशियत हो गई, इवन कि सब कुछ इन्होंने तबाह बर्बाद कर दिया। इन लोगों को इन चीज़ों से कोई दिलचस्पी नहीं है। इवन बस जाएंगे, फॉर्मेलिटी पूरी करेंगे और वापस आ जाएंगे। इससे हाँ जी,
तस्वीर खिंचवाई सबने, तस्वीर खिंचवाई और तस्वीर Modi first first front foot पर खड़े हैं, पीएम मोदी फर्स्ट पे खड़े हैं और हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है वो लास्ट की लकीर के ऊपर एंड पे खड़े हैं।
आपने बिल्कुल ठीक कहा है, जो मोदी साहब है ना वो फ़ायदा ले जाएंगे इसका, जो असल फ़ायदा है ना वो ले जाएंगे। हमारे प्राइम मिनिस्टर जैसे आप बता रहे हैं ना पीछे हैं, तो फ़ायदा भी इतना ही हमारा सबसे पीछे है, हमें कोई फ़ायदा नहीं है जाने का। पहले इनको अपने पाँव पे खड़ा होना चाहिए, फिर किसी ऐसी चीज़ों में या ऐसे ऐसी चीज़ों में जाके इनको शामिल होना चाहिए जहाँ इनकी कोई सुनवाई हो। यहाँ इनकी कोई सुनवाई नहीं है, इनकी वैल्यू नहीं है दुनिया में, तो ये क्या लेने जा रहा है? पहले अपने पाँव पे खड़े रहें, अपने मुल्क को उठाएं पाँव पे, फिर ये किसी का सामना करें या किसी से जाके बातचीत कर सकते हैं।
ये आपको पता होगा कि अबू धाबी के अंदर बहुत बड़ा मंदिर बनवाया है, तो दुबई की गवर्नमेंट ने तो नरेंद्र मोदी ने उनका भी शुक्रिया अदा किया कि भाई आप लोगों ने हमारी अकलियतों के लिए यहाँ पर मंदिर बनाने दिया, उसके लिए शुक्रिया। क्या लगता है कि आपको दुबई की जैसी इस्लामिक कंट्री के अंदर मंदिर बनना चाहिए था या नहीं?
नहीं, बिल्कुल नहीं बनना चाहिए था। ये तो है दुबई का मसला है, लेकिन इसके लिए जहाँ तक पूरी दुनिया के मुसलमान हैं उनके लिए भी मसला है। पूरी दुनिया के मुसलमान, क्योंकि हम लोग मुसलमान हैं ना, तो दुबई मुस्लिम ममालिक है, चाहे वो इंटरनेशनल है, इंटरनेशनल तो है, लेकिन वहाँ पे इतने ज़्यादा मफादात हिंदुओं को या मोदी को नहीं दिए जा सकते।
क्यों?
यही तो बात है, मोदी जहाँ जाएगा वो अपनी जगह बना लेता है। हाँ, वो उसने बना ली जगह, वो जहाँ जाता है अपनी जगह बना लेता है। उसको पता है इंटरनेशनल एरिया है या यहाँ पे पूरी दुनिया से लोग आते हैं ना, तो वो उनको दिखा रहा अपना मंदिर। हाँ, ये मसला दुबई का या बाकी चीज़ों का नहीं है, मसला मोदी का। मोदी को वो प्लेस अच्छा लग रहा है ना, उसको पता है यहाँ मेरी पजीराई होगी मेरे मज़हब की, तो उसने बना दिया। एज ए मुसलमान हमें स्टैंड लेना चाहिए ना कि भाई हम इस चीज़ की मुखालफत करते हैं कि, कि तुम सिर्फ वहाँ पे एक सिर्फ मंदिर बना रहे हो अपने लिए, ठीक है, बाकी मुसलमानों के हकूक़ नहीं है। जो तुम्हारे घर में तुम लोग मुसलमानों को मार रहे हो, बुरा हाल कर रहे हो उधर, ये कश्मीर में क्या किया उसने हमें। बल्कि ऐसे अगर हम फॉर्म पे जाएँ ना तो हमें कश्मीर के मुद्दे पे बात करनी चाहिए, बहादुरी से हमें खड़ा होना चाहिए।
बल्कि कल दुबई के अंदर, अबू धाबी के अंदर कॉप 28 के सिलसिले में दुनिया के बहुत सारे जो लीडर्स थे वो इकट्ठे हुए और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म, केटे के प्राइम मिनिस्टर भी गए और हमने देखा कि भारत के वज़ीर आज़म भी गए हुए थे। हमारे वज़ीर आज़म ने जितने भी इंटरव्यू दिए वो यही कहे कि लॉस एंड डैमेज फंड के हवाले से हमें पैसे दे दें, पैसे दे दें। एक तो बहुत ज़्यादा उनको ये क्रिटिसाइज़ किया गया है। दूसरा तारड़ साहब, ये हमें ये भी क्रिटिसाइज़ किया गया है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर को उन्होंने पूरी पिक्चर के एक साइड कोने में खड़ा कर दिया और आ, कई लोग कह रहे हैं कि नरेंद्र मोदी इस वक्त ग्लोबल लीडर के तौर पे सामने आए हैं और वो फ्रंट लाइन पे खड़े हुए थे होस्ट के साथ, और हमारा प्राइम मिनिस्टर बिल्कुल ये वो जिसे कहते हैं ना, कोई पॉइंट तो नहीं बनता, लेकिन पाकिस्तान के सोशल मीडिया पे बड़ा ट्रोल किया गया है वज़ीर आज़म पाकिस्तान को कि बिल्कुल ऑन the as खड़े हुए हैं। इसकी क्या वजह है? क्या ये चीज़ बताती है कि हमारे प्राइम पाकिस्तान की इस वक्त इंटरनेशनल लेवल पे ये पोजीशन है?
चीमा साहब, मोदी साहब के साथ काकड़ साहब का कंपैरिजन बनते नहीं, वो दुनिया की फिफ्थ लार्जेस्ट इकानमी है। और काकड़ साहब मुझे इस तरह लग रहा है कि वहां जर्सियां स्वेटर लेने गए थे तो उन्हें पता चला कि यहाँ पे काप कॉन्फ्रेंस हो रही, तो उन्होंने कहा भाई तुसी भी मिल जाओ किसी को, हो सकता है ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਕੋਈ ਪੈਸੇ ਦੇ ਦੇ शायद।
तो दोस्तों आपने ये वीडियो देखी जिस तरह से दुबई में दुनिया भर के राष्ट्राध्यक्ष एक दूसरे से मिल रहे हैं, आपस में व्यापार, अच्छे रिलेशन के ऊपर चर्चा कर रहे हैं। वही पाकिस्तानी पीएम इस पूरे मीटिंग में बहुत कम बार नजर आए, जिसे देखकर पाकिस्तानी अब ये बोल रहे हैं कि हमें दुबई जाना ही नहीं चाहिए था। इस वीडियो में ये पाकिस्तानी बोल रहा है कि जहाँ पर नरेंद्र मोदी जाते हैं वहाँ पर वो अपना सिक्का जमा लेते हैं। और आगे इसने बोला कि पाकिस्तान को ऐसे मौकों पर कश्मीर की बात करनी चाहिए जैसे आज तक पाकिस्तान करता आया है। इसकी वजह से पाकिस्तान को हर बार जलील होना भी पड़ा है। अब तो भारत पाकिस्तान की ऐसी हरकतों का कोई जवाब देना भी उचित नहीं समझता। इसके अलावा इस वीडियो में ये पाकिस्तानी बोल रहा था कि जो दुबई ने अपने यहाँ पर मंदिर बनाया है वो दुबई को नहीं बनाना चाहिए था, क्योंकि दुबई एक इस्लामिक देश है। दुबई एक इस्लामिक देश तो है, लेकिन वो पाकिस्तान जैसा बेवकूफ देश नहीं है। ये बात पाकिस्तानियों को समझ लेनी चाहिए। आजकल जहाँ दूसरे देश एक दूसरे के करीब आ रहे हैं, यहाँ तक कि सऊदी अरेबिया ने भी अपने रिलेशन इसराइल के साथ अच्छे बना लिए हैं, वही पाकिस्तानियों के दिमाग में अभी भी जिहाद कट्टरवाद भरा है। और जब तक पाकिस्तान में ये रहेगा पाकिस्तान कभी भी तरक्की नहीं कर पाएगा। इनको ऐसे ही दुनिया भर में भीख मांगने के लिए दर दर भटकना पड़ेगा। जब तक पाकिस्तान में मदरसे कम नहीं होंगे और स्कूलों की संख्या नहीं बढ़ेगी तब तक पाकिस्तान के हाथों में कटोरा ही नजर आएगा। इंडिया से अलग होने के बाद से ही पाकिस्तान का नाता कटोरे के साथ जुड़ चुका था और ये सिलसिला अब तक चलता आ रहा है। पीएम मोदी जी ने सभी देशों के राष्ट्राध्यक्षों से मुलाकात की पाकिस्तान को छोड़कर। पीएम मोदी जी को पता है पाकिस्तान को करना तो गोबर ही है, ये विश्व कल्याण की बातें तो करेंगे नहीं। मोदी जी ने अपने भाषण में भी कहा कि हमें विश्व कल्याण के लिए सभी के हितों की रक्षा करना आवश्यक है और इसमें सबकी भागीदारी भी आवश्यक है। बाकी देश तो ये बातें समझ सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान से ऐसी उम्मीद करना तो बेकार है। खैर दोस्तों आज के लिए इतना ही। इस वीडियो के बारे में आपकी राय नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए।
और ऐसे ही वीडियोस के लिए MISTER BHARAT को अभी सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।